नमस्ते साथियों, आइए आज के इस वीडियो में इस कालखंड में मध्य प्रदेश शासन वित्त विभाग के एक दिशा निर्देश जिसमें कि शासकीय सेवकों तथा स्थायी कर्मियों को देय महंगाई भत्ते की दर में अक्टूबर 2021 से वृद्धि किए जाने से संबंधित निर्देश दिए गए हैं। साथियों, जैसा कि आप मध्य प्रदेश शासन वित्त विभाग के उस दिशा निर्देश को यहाँ पर देख रहे हैं और साथियों, जिसकी की विषय वस्तु के बारे में मैंने आपको पूर्व में जानकारी दे दी है, ठीक है। और इस दिशा निर्देश में कुल पाँच बिंदु दिए गए हैं और जो महंगाई भत्ते की दर में जो वृद्धि की गई है उसके सहित कुल पाँच बिंदुओं का वर्णन है। तो साथियों, हम उन्हीं पाँच बिंदुओं पर फोकस करेंगे और जानेंगे कौन-कौन से वे बिंदु दिए गए हैं। तो देखिएगा, इस स्लाइड में सबसे जो पहला बिंदु है वो ये है कि वित्त विभाग के परिपत्र क्रमांक, साथियों यहाँ पर पत्र क्रमांक दिया गया है और दिनांक 14 जून 2019 द्वारा राज्य शासन के शासकीय सेवकों को माह जनवरी 2019 से सातवें वेतनमान में 12% की दर से महंगाई भत्ता दिया जा रहा है। तो साथियों, यहाँ पर स्पष्ट किया गया है कि चौदह जून 2019 के द्वारा जो राज्य शासन के शासकीय सेवक हैं उनको माह जनवरी 2019 से सातवें वेतनमान में 12% की दर से जो महंगाई भत्ता है वो दिया जा रहा है, ठीक है। और आगे देखिएगा, बिंदु क्रमांक दो में जो महंगाई भत्ते में वृद्धि की गई है उसके बारे में विवरण दिया गया है। बिंदु में कहा गया है कि राज्य शासन द्वारा निर्णय लिया गया है कि उपर्युक्त दरों में वृद्धि करते हुए निम्नानुसार तिथि व दर से महंगाई भत्ता दिया जाए। और यहाँ पर अवधि जब से देय किया जाना है वो अवधि दी गई है, साथ ही जो महंगाई भत्ते की वृद्धि का जो प्रतिशत है वो भी दिया गया है। तो जो अवधि है साथियों क्या दी गई है कि सातवें वेतनमान में देय महंगाई भत्ता की दर दिनांक 1 अक्टूबर 2021 से भुगतान माह नवंबर 2021 होगा। तो कुल मिला के जो देय होना साथियों, तो जो आगामी माह है नवंबर, जो कि हमको अक्टूबर की जो वेतन प्राप्त होगी उस वेतन में जो महंगाई भत्ता दिया गया है वो जुड़कर हमको प्राप्त होगा। जैसा कि यहाँ पर कहा गया है, सातवें वेतनमान में देय महंगाई भत्ता की दर दिनांक 1 अक्टूबर 2021 से भुगतान माह नवंबर 2021 होगा। और जो दर है साथियों, यहाँ पर महंगाई भत्ते की वृद्धि का प्रतिशत है 8% है और पूर्व में जो हमको 12% प्राप्त हो रहा था उसी में 8% जुड़ जाएगा। इस तरह से कुल 20% महंगाई भत्ता की दर से अब हमको प्राप्त होगा। और जो महंगाई भत्ता साथियों, इसके संबंध में आगामी बिंदु में जो विवरण दिया गया उसको भी हम देख लेते हैं। बिंदु क्रमांक 3 देखिएगा, कहा गया है कि महंगाई भत्ते में 50 पैसे अथवा उससे अधिक पैसे को अगले उच्चतर रुपये में पूर्णांकित किया जाएगा और 50 पैसे से कम राशि को छोड़ दिया जाएगा। तो साथियों, यहाँ पर स्पष्ट किया गया है कि यदि महंगाई भत्ते की गणना की जाती है और गणना करने में यदि राशि पैसे में आती है और पैसा यदि 50 पैसा या इससे ऊपर है तो उसको एक पूर्णांक मान लिया जाएगा, किंतु 50 पैसा अर्थात उनचास पैसे से नीचे यदि पैसे में राशि आती है तो उसको फिर छोड़ दिया जाएगा। तो यहाँ पर इस तरह से स्पष्ट कर दिया गया है। और अगला बिंदु देखिएगा इस स्लाइड में, चौथा बिंदु है कि महंगाई भत्ते का कोई भी भाग किसी भी प्रयोजन हेतु वेतन के रूप में नहीं माना जाएगा। साथियों, जो महंगाई भत्ता है, इस महंगाई भत्ते का कोई भी हिस्सा, कोई भी अंश जो है उसको किसी भी उद्देश्य को लेकर के वेतन के रूप में नहीं मानना है, नहीं माना जाएगा। और साथियों, अगली स्लाइड में हम देखते हैं बिंदु क्रमांक पाँच, और इस बिंदु में स्पष्ट किया गया है कि यह भी सुनिश्चित किया जाए कि इन आदेशों के अंतर्गत देय महंगाई भत्ते के भुगतान पर किया गया व्यय संबंधित विभाग के चालू वर्ष के स्वीकृत बजट प्रावधान से अधिक न हो। इस बिंदु में स्पष्ट कर दिया गया है कि जो दिशा निर्देश दिए गए हैं, दिशा निर्देशों के अंतर्गत जो देय महंगाई भत्ता है उसका भुगतान जो भी संबंधित विभाग है उसके चालू वित्त वर्ष का जो स्वीकृत बजट है, जो प्रावधान किया गया उससे अधिक नहीं होना चाहिए। तो साथियों, इस तरह से जो वित्त विभाग के दिशा निर्देश है उसमें जो मुख्यतः पांच बिंदु दिए गए हैं उनके बारे में इस कालखंड में इस वीडियो में आप तक जानकारी प्रसारित करने का प्रयास किया है। आशा करता हूं जानकारी उपयोगी लगी होगी। मिलेंगे अगले कालखंड में, तब तक के लिए Jai Hind.